Hello दोस्तों, मैं हूं राज और आप देख रहे हो techraaj. क्या ये, अरे दोस्तों ये ऑलरेडी रिव्यू कर चुका हूँ इसका, मैं अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ जब फर्स्ट खरीदा था। तो कुछ दोस्तों ने बोला कि वो वीडियो में ठीक से देख नहीं पा रहा है, तो इसके लिए और एक रिव्यू डालो इतना दिन यूज़ करने के बाद कैसा है। तो इसमें तो आप ही जानते हो क्या क्या फीचर है, फिर भी मैं बता देता हूँ। Six thousand M H battery है, forty eight megapixel A I camera है इसमें, और इसका Qualcomm Snapdragon six sixty two processor है जो टू पॉइंट ज़ीरो गीगाहर्ट्ज़ का आता है। डिस्प्ले इसका है six point fifty three inch का डिस्प्ले है, बहुत बड़ा। इसका जो प्राइमरी Camera है वो एट मेगापिक्सल का है, टाइप सी का चार्जर है, फ्लैश है, यू एस एफ स्टोरेज है, और ये डुअल वोल्टी है, और वो वाईफाई भी है। वो वाईफाई क्या है जो लोग नहीं जानते हो मैं उनको बता देता हूँ। ये है वाईफाई कॉलिंग। आप अगर पकड़ लो आप एक जगह हो, उधर कोई नेटवर्क नहीं है, लेकिन आपका फ़ोन वाईफाई से कनेक्टेड है, लैंड मतलब जो वायरलेस वाईफाई होता है उसमें कनेक्टेड है, तो आपका वो क्या होगा, उसमें आप कल कॉल कर सकते हो, कोई कॉल आपका ड्रॉप नहीं होगा या कोई वॉइस ब्रेक नहीं होगा, बिल्कुल आप उसे यूज़ कर सकते हो। और ये देखो ये मेड इन इंडिया है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे। और इसमें तो आप जानते ही हो क्या क्या दिया हुआ है, आपको मैं उसमें उस वीडियो में दिखाया था। फ़ोन था इधर, चार्जर है इसके साथ एक, ये वाला चार्जर है, और चार्जर केबल है इधर, यूज़र मैनुअल है, और इसमें कवर है और पिन इंजेक्टर है, पिन इंजेक्टर और cover, user manual, warranty card. बस इसको नहीं चाहिए तो अभी हम लोगों को इसको हम लोग साइड में रख देते, ये साइड में रख देते इसको। अभी देखो ये जो है ये मेरा फिंगरप्रिंट दिया हुआ है, तो इसके लिए ये फटाक से ओपन हो रहा है। ये देखो ये साइड में फिंगरप्रिंट है इसका। अभी जैसे ही हम लोग टच करेंगे फिंगरप्रिंट, थोड़ा टाइम लेकर ऑन हो जाएगा। साउंड सुनाई दिया आपको। और इधर देखो नोटिफिकेशन आया है, ये मेरा वॉलपेपर लगाया हुआ है आपका भाई का, देख लो। और उस ऊपर स्क्रीन गार्ड लगाया हुआ है, वो मैट स्क्रीन गार्ड लगाया हुआ है। एक्चुअली पहले वाला जो स्क्रीन गार्ड था इधर तो मेरे हाथ में लग के टूट गया था वो, इसके लिए यही। और इसको देखो पीछे जो Camera है, तीन Camera है, एक दो तीन। ये जो मिडिल वाला Camera है वो है अड़तालीस मेगापिक्सल Camera, और जो दो है वो एक है आठ और एक सोलह मेगापिक्सल का। और इधर जो फिनिशिंग दिया हुआ है ये बहुत अच्छा है। फ़ोन का साइज़ बहुत हैंडी है, बहुत बड़ा है फ़ोन का साइज़, मुझे अच्छा लग रहा है। कंपैरिजन में मेरा दूसरा फ़ोन जो है उससे बड़ा ही है ये। और इसका जो फीचर है, मैं आप लोगों को जो इसका फीचर अच्छा है और बुरा है वो बताने वाला हूँ मैं, वो आप लोग ठीक से देखो। देखो कितना टाइम लगा देता है फिंगरप्रिंट सेंसर ओपन होने में।
ठीक है। ये थोड़ा टाइम ले लेता है इसको ओपन करने में, ये देखो इसमें ही थोड़ा स्लो है। और जो Camera, भाई Camera सच में इसका अच्छा नहीं है, क्योंकि शायद इसका बैक बग फिक्स होगा, इसका कुछ अपडेट देगा उसके बाद फिक्स हो जाएगा, लेकिन इसका Camera अभी सच में बहुत घटिया है। आप लोग देख सकते हो, ये देखो मैं पिक्चर आप लोगों को वीडियो में डाल दूंगा एक दो जो क्लिक कर रहा हूँ। और इसका पोर्ट्रेट मोड में जाते हैं हम लोग, देखते हैं, ये देखो, ठीक है। और एट फोर्टी एट जो मेगापिक्सल है इधर दिया हुआ है, ये देखो इधर अल्ट्रा एच डी ऑन करके शो कर रहा है ऊपर, तो यही है, ऐसा ही है। आगे पिक्चर क्लिक करेंगे, पिक्चर में जाएंगे, जाने के बाद इसमें डबल टैप करेंगे तो जूम होगा, और एक टैप करेंगे तो और जूम होगा, ठीक है। मतलब ज़्यादा जूम कर सकते हो आप इसमें अगर क्लिक करते हो तो। ये चीज़ अच्छा है। ये हमारा जो ये फीचर सेम ही है, हमारा जो Redmi Note seven Pro में वो उसमें भी ऐसा ही फीचर आता था। देखो एक्चुअली इसका जो सैचुरेशन है वो सबसे ज़्यादा ले लेता है, कलर बहुत डीप कर देता है ये, तो इसमें पिक्चर वैसा ही मतलब थोड़ा डिफेक्ट, मतलब थोड़ा क्या बोलूँ आपको, थोड़ा जो हमारा एक्सपेक्टेशन है वैसा नहीं आता है। फ्लैश ऑन करके एक पिक्चर हम लोग खींचेंगे अभी। ये रहा हमारा इसका बॉक्स, तो अभी इसको ही क्लिक करते हैं, ठीक है। अभी देखो फ्लैश वाला पिक्चर देखो बहुत ज़्यादा ब्राइट हो गया है, और पीछे वाला जो है उसको पूरा अंधेरे में डाल दिया। और एक पिक्चर खींचते हैं हम, फ्लैश को ऑफ कर देते हैं अभी, नाइट मोड। अभी ये देखो नाइट मोड वाला पिक्चर हम लोग खींचते हैं अभी, देखते हैं कैसा है। ये भी मैं आप लोगों को वीडियो में डाल दूंगा, आप लोग देख सकते हो। प्रोसेसिंग क्लिक हो गया। अभी देखो प्रोसेस होने में थोड़ा टाइम लेता है, हो गया। ये देखो इसका नाइट वाला पिक्चर, ये नॉर्मल पिक्चर है और ये देखो नाइट वाला पिक्चर है। मैं सामने देख रहा हूँ तो इसके लिए मुझे ज़्यादा मतलब समझ में आ रहा है। मैं जब वीडियो में डालूंगा आप लोगों को तब भी देख सकते हो। ये नाइट वाला है और ये नॉर्मल वाला है। मुझे तो नॉर्मल वाला ही अच्छा लग रहा है नाइट से। और इसका वीडियो क्वालिटी एक बार देख लेते हैं हम लोग। वीडियो, ये रहा वीडियो, ठीक है। वीडियो भी खूब बहुत ज़्यादा मस्त नहीं है। मैं इस कैमरे से एक वीडियो बना के आप लोगों को दिया था। आ, आप लोग मेरा जो व्हाट्सएप फीचर वाला वीडियो है वो देखो, उस ये इस कैमरे से मैं उस वीडियो को बनाया था। अभी देखो वीडियो क्वालिटी इसका, अभी जूम करते हैं हम लोग।
ये रहा, अभी जूम आउट करते हैं, देखो ये वीडियो भी मैं डाल दूंगा, आप लोग देख सकते हो। और एक स्लो मोशन वीडियो करते हैं। ये स्लो मोशन स्टार्ट किया, चलो स्लो मोशन करते हैं। ये स्लो मोशन हो गया। अभी आप लोग देखो स्लो मोशन, हाँ स्लो मोशन देखो, स्लो मोशन ऐसे ही हो रहा है इसका। आ, स्लो मोशन बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं है, एवरेज ठीक ठाक ही है इसका स्लो मोशन। और इसका जो स्लो मोशन का वीडियो है वो भी मैं डाल दूंगा, आप लोग चेक कर सकते हो। इसमें कैमरा में और एक ऑप्शन दिया गया है जो है प्रो। प्रो मतलब आप लोग अगर चाहते हो सेटिंग करने, I S O, aperture, focus, auto focus, ये सब अगर आप लोग सेट करना चाहते हो, लाइक जैसे डी एस एल आर में दिया जाता है ना, वैसे ही है। और ये अड़तालीस मेगापिक्सल वाला कैमरा ही काम करेगा इसमें। पकड़ लो इसको अड़तालीस कर दिया तो अड़तालीस वाला ही काम करेगा और नॉर्मल काम नहीं करेगा। और एक चीज़, जो अड़तालीस मेगापिक्सल कैमरा है उसमें जूम नहीं कर सकते हो आप लोग। ये देखो ए आई, ए आई को लगा दिया हम लोग इधर, आप लोग चेंज कर सकते हो, लाइक ये देखो चेंज होगा, ये देखो ये सब चेंज होगा। हम लोग एक चेंज करके फ़ोटो खींच लेते हैं, देखते हैं कैसा आता है। ओके, ये फ़ोटो भी मैं डाल दूंगा, आप लोग मोड चेंज कर सकते हो। ये मतलब ये फ़िल्टर है, ठीक है, ये भी आप चेंज कर सकते हो। ये वाला फ़िल्टर मुझे मस्त लग रहा है, देखो वो लाल है लेकिन ऑरेंज कर दिया हेडफोन को, ठीक है। तो ऐसा ही है, ये वाला बहुत अच्छा लगा मुझे। आ, आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। और इसका जो एंड्रॉयड वर्जन है वो दो तीन बार अपडेट दिया है, तो अपडेट होने के बाद ये मुझे दिखा रहा है अभी ट्वेल्व पॉइंट, इसका M I U I version जो है twelve point zero point seven globally version है। और एंड्रॉयड ये देखो एंड्रॉयड वर्जन है टेन, और ये वाला देखो स्टेबल वर्जन है twelve point zero point seven point zero. और इसका बैटरी बैकअप, सच में इसका बैटरी बैकअप बहुत मस्त है भाई। मैं आ, मतलब इतना दिन यूज़ कर रहा हूँ, सिक्स मंथ लगभग हो गया है। इसका बैटरी बैकअप सच में बहुत धांसू बैटरी बैकअप है ये फ़ोन। और इसका वेट भी लगभग ठीक ही है। और सच में ये मुझे बहुत फ़ोन आता है, मुझे मेरा काम के लिए, जॉब के लिए मुझे बहुत ज़्यादा फ़ोन करना होता है इस, इस ये फ़ोन से, तो ये बहुत ज़्यादा फ़ोन आता है। आपको बोल रहा था मैं वोल्टी और वो वाईफाई के बारे में, इधर देखो एक ऑप्शन आ रहा है, मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये ऊपर, इधर ऊपर देखो, इधर ऊपर देखो एक ऑप्शन आ रहा है, वोल्टी करके एक ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। ये देखो, जब हम लोग इसको वाईफाई से कनेक्ट करेंगे तब ये वो वाईफाई हो जाएगा। अभी देखो चेंज होगा, अभी ये वाईफाई से कनेक्ट जब हो जाएगा तो ये चेंज हो जाएगा। ये देखो चेंज हो गया। अभी मैं इसका स्क्रीनशॉट लेके रखता हूँ, आप लोगों को मैं इसमें शेयर कर दूंगा, आप लोग ताकि आप लोग को पता चले आ, वो वाईफाई और वो एल टी क्या है। और इसमें एक परफॉर्मेंस देखेंगे हम लोग, क्या देखेंगे, पबजी प्ले करके देखेंगे कि कैसा चल रहा है, कैसा मतलब लैग हो रहा है या नहीं, कुछ इसका साउंड कैसा है, ये सब देखेंगे। तो चलो बैटल ग्राउंड मोबाइल चला लेते हैं। अभी ये ओपन होगा तो इसको हम लोग थोड़ा स्किप कर देंगे, ठीक है। तो अभी स्टार्ट हो रहा है, ये सब कुछ क्लोज करते हैं हम लोग, इसको जो भी है नहीं चाहिए अभी भाई। आ, ओके, एक मैच को प्ले कर लेते हैं, पहले सिलेक्ट कर लेते हैं कौन सा मैच खेलेंगे हम लोग। ये नॉर्मल जो है दीदी पलाई खेल लेते हैं, स्टार्ट करते हैं, सिंपली स्टार्ट कर दिया हम लोग। अभी देखो
This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly.
इसमें कोई लैगिंग तो अभी नहीं हो रहा है, लेकिन होता भी नहीं है, मैं अच्छा खेल सकता हूँ इसमें। ये देखो अभी नस चल रहा है ये, और इसका ग्राफिक्स भी अच्छा है। मैं थोड़ा आगे ले लेता हूँ, आप लोग देख सकते हो। ये देखो इसका जो ग्राफिक्स दिया हुआ है सच में ये भी अच्छा है, मुझे तो अच्छा लगा। ये देखो इतना अच्छा इसका ग्राफिक्स देखो अभी। तो चलो हम लोग उतर जाते हैं, कहीं भी उतरते हैं, गेम तो अभी खेल नहीं रहे, गेम खत्म हो जाएगा जल्दी। चलो अभी एक बंदूक ढूंढ लेते हैं। चलो मिल गया एक बंदूक, ठीक है। कोई एनिमी आएगा तो उसको भी ठोक देंगे हम लोग।
आसपास कोई एनिमी तो नहीं मिल रहा है, तो ऐसे ही गोली चला रहे हैं हम लोग, क्या कर सकते हैं भाई। आप लोगों को दिखाने के लिए खेल रहा हूँ मैं, सीरियस वाला तो खेल नहीं रहा हूँ। अब देखो इतना अच्छा ग्राफिक्स दिख रहा है, देखो। तो ये सब ही है, जितना भी अच्छा आप लोगों को लगेगा ये गेम मतलब इस फ़ोन में अच्छा ही होता है। देखो लैग, कोई लैग नहीं है, कितना अच्छा मतलब हो रहा है। कोई एनिमी मार रहा था, उसको मार के आते हैं, चलो। तो ये ख़त्म, ठीक है। आ, ये रहा, इसको देखते हैं क्या क्या है इसके पास। ये देखो उधर जाते हैं हम लोग, उधर फाइट हो रहा है, थोड़ा जाके देख लेते क्या फाइट हो रहा है। जानते हैं हम लोग अभी ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन देख लेते हैं, कुछ मज़ा तो आएगा ना। ये देखो एनिमी, ठीक है, एनिमी दिख गया हमें, पीछे से हमें धो डाला, ये वाला एनिमी ख़त्म कर दिया। मैं बोला ना ख़त्म हो जाएंगे हम लोग जल्दी, ये तो गेम खेल नहीं रहे हम लोग।
हम लोग नॉर्मली क्विट कर देते हैं, क्विट the match, okay okay कर देते हैं। अभी देखो मेन मेनू में आ गया, तो मेन मेनू से भी ओके कर देते हैं, बाहर निकाल देते हैं, अभी खत्म, तो इसको बंद कर देते हैं।
जैसे मैं दिखाया थोड़ा हीट हो जाता है गेम खेलने के बाद फ़ोन, वो तो नॉर्मली सब फ़ोन में ही होता है, लेकिन सच में ये गेमिंग के लिए और ये सब कुछ के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि ये सिक्स जी बी रैम में आता है, थोड़ा स्पीड बहुत ज़्यादा है इसका। लगभग एवरेज देखा जाए तो ये फ़ोन अच्छा है। और इसका एक नया भी वर्जन आ गया है एम थ्री प्रो, जो फाइव जी में आता है, वो भी आप लोग खरीद सकते हो, वो भी अच्छा फ़ोन है। उसका भी रिव्यू मैं बहुत जल्दी करूंगा, क्योंकि अभी आप लोग सपोर्ट जितना करोगे उतना ही मैं खरीद सकता हूँ, क्योंकि ये सब मैं खरीद के ही वीडियो बनाता हूँ। तो आप लोगों का सपोर्ट बहुत ज़्यादा चाहिए। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करो। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।